हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में generic PnP monitor driver error आता है तो उसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। इसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, विंडो अपडेट कर लेना है। विंडो अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है window update. Window update type करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा विंडो अपडेट सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक फॉर अपडेट दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यदि आपके केस में कोई भी अपडेट होगा तो यहाँ पे आ जाएगा। उसको आपको क्या करना है, ऑटोमेटिक डाउनलोड होगा तो उसको डाउनलोड होने के बाद ऑटोमेटिक इंस्टॉल होने तक आप वेट कीजिएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले विंडो अपडेट कर लेना है। तो यहाँ से आप विंडो अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे आप टाइप कर दीजिएगा device manager. Device manager type करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से डिवाइस मैनेजर ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डिस्प्ले अडेप्टर दिखेगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, इसका ड्राइवर अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद अपडेट ड्राइवर के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे सर्च ऑटोमेटिक फॉर ड्राइवर यहाँ पे दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यदि आपके केस में यहाँ पे ड्राइवर अवेलेबल होगा तो ऑटोमेटिक ये डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देगा, या नहीं तो आप search for update driver for window update इसके ऊपर भी आप क्लिक करके यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ड्राइवर को अपडेट कर लीजिएगा। ऐसे ही आपको क्या करना है, दूसरा कोई भी होगा तो इसको भी मान लीजिए आपके अंदर ग्राफिक कार्ड है तो इसको भी आपको अपडेट कर देना है। यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा, अपडेट कीजिएगा, यहाँ पे क्लिक करके इसको आपको अपडेट कर लेना है। तो यहाँ से भी अपडेट हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करके भी अपडेट कर लेना है। यहाँ पे दिख जाएगा विंडो अपडेट करेंगे तो दोनों ड्राइवर एक साथ ही अपडेट हो जाएगा। आपको दोनों ड्राइवर को अलग अलग से अपडेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिक दोनों अपडेट हो जाते हैं। तो इस तरह से आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे ड्राइवर अपडेट कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग का आइकन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको सिस्टम दिखेगा, इस टाइप को आपको सेलेक्ट कर लेना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे ये ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आप फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको डिस्प्ले मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एडवांस डिस्प्ले दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए आपके केस में दो मॉनिटर सेलेक्टेड होगा तो यहाँ पे आपको दो मॉनिटर दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, किसको प्राइमरी रखना है उसको प्राइमरी रख लीजिएगा, जिसको सेकेंडरी रखना है उसको सेकेंडरी रख लीजिएगा। इसको यहाँ पे प्रॉपर सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद अब आप इसको यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आपको चेक कर लेना है, जो ये प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.